बिहार में शिक्षक बनने की इच्छा रखने वाले लोगों के लिए बड़ी खबर है। और खबर ये है कि शिक्षक बनने के लिए जो न्यूनतम योग्यता है, शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी टीईटी, उसके आयोजन पर रोक लगा दी गई है शिक्षा विभाग बिहार सरकार के द्वारा। सवाल उठता है कि बिहार के विद्यार्थी अब शिक्षक कैसे बनेंगे। संपूर्ण प्रश्नों का उत्तर इस वीडियो में आपको बताया जा रहा है। बने रहिएगा इस वीडियो के अंत तक, क्योंकि यह खबर बड़ी खबर है, क्योंकि इस पर सरकार की भी मोहर लग गई है। बिहार में शिक्षक पात्रता परीक्षा, जिसे टीईटी यानी टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट कहा जाता है, उसके आयोजन पर रोक लगा दी गई है। शिक्षा विभाग ने ऑफिशियल लेटर लिखा है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति को और कहा है कि अब ये परीक्षा बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा नहीं ली जाएगी। ये पत्र देखिए, 13 जून 2022 को ये पत्र लिखा गया है रवि प्रकाश, जो निदेशक डायरेक्टर हैं प्राथमिक शिक्षा बिहार सरकार, और इन्होंने चिट्ठी लिखा है सचिव बिहार विद्यालय परीक्षा समिति को। ये मुद्दा इंपॉर्टेंट मुद्दा है जो सभी विद्यार्थियों को, जो शिक्षक बनना चाहते हैं उनके लिए। और क्या लिखा है ये भी समझिए, आपको बड़ा करके स्क्रीन में दिखाता हूं। माननीय उच्च न्यायालय पटना द्वारा पारित न्यायादेश के क्रम में प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित करने हेतु निर्णय की अपेक्षा की गई है। यानी बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने चिट्ठी लिखा था शिक्षा विभाग को कि क्या करना है। इसी क्रम में अवगत कराना है कि अपर मुख्य सचिव की अध्यक्षता में शिक्षक पात्रता परीक्षा के संबंध में 25 अप्रैल 2022 को एक बैठक में यह निर्णय लिया गया है कि बिहार पंचायत प्रारंभिक विद्यालय सेवा नियुक्ति, प्रोन्नति, स्थानांतरण, अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2020 में किए गए प्रावधानों के तहत शिक्षक नियुक्ति के लिए निर्धारित अर्हता में केंद्र एवं राज्य सरकार द्वारा आयोजित शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। यानी बिहार में अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं तो या तो आप केंद्र सरकार का टीईटी पास कीजिए या जो बिहार सरकार द्वारा होती है उस राज्य सरकार द्वारा उसमें टीईटी पास कीजिए। केंद्र सरकार द्वारा प्रति वर्ष शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी CTET का आयोजन होता है।
उक्त स्थिति में राज्य सरकार द्वारा शिक्षक पात्रता परीक्षा परीक्षा टीईटी अलग से आयोजित करने की आवश्यकता महसूस नहीं हो रही है। भविष्य में विभाग द्वारा आवश्यकता आधारित टीईटी आयोजित किए जाने पर निर्णय लिया जा सकेगा। चूँकि भारत सरकार द्वारा नियमित रूप से CTET यानी केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित किया जा रहा है, वो भी साल में दो बार। वर्तमान में शिक्षा विभाग द्वारा बिहार विद्यालय परीक्षा की समिति के द्वारा जो टीईटी आयोजित हुआ होता है उसको आयोजित नहीं करने का निर्णय लिया गया है। और मैं बता दूं, ये चिट्ठी लिखा गया है निदेशक प्राथमिक शिक्षा द्वारा किसको? सचिव बिहार विद्यालय परीक्षा समिति को। इस लेटर में सीधे सीधे आप समझिए कि जो CTET होता है केंद्र सरकार द्वारा, सीबीएसई वर्तमान में लेती है, साल में दो बार होता है, तो फिर अलग से बिहार सरकार में ये नहीं ली जाएगी। जिसको भी बिहार में शिक्षक बनना होगा वो केंद्र सरकार में जो टीईटी होता है जिसे CTET कहते हैं उसमें पास हो करे और बिहार में अप्लाई करे। स्पष्ट रूप से है, बिहार में अलग से सी टीईटी नहीं होगा। जिनको भी शिक्षक बनना है वो सीबीएसई यानी केंद्र द्वारा जो आयोजित होता है CTET, उसमें उसको पास करना जरूरी है। अब समझिए, बिहार में शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित करने की जिम्मेदारी सरकार ने किसको दिया था? बिहार विद्यालय परीक्षा समिति को। बीएसईबी ही आयोजित करता था और ये जिम्मेवारी बीएसईबी को दिया शिक्षा विभाग बिहार सरकार ने। लंबे समय से बिहार में शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित नहीं होने पर शिक्षक बनने के योग्य अभ्यर्थियों ने हाईकोर्ट में रिट फाइल किया था, केस किया था, जिस पर हाईकोर्ट ने बिहार विद्यालय परीक्षा समिति से कहा था कि क्या मामला है, स्थिति स्पष्ट कीजिए। अब बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने शिक्षा विभाग से मार्गदर्शन मांगा कि क्या किया जाए, और अब शिक्षा विभाग ने बिहार विद्यालय परीक्षा समिति को यह कहा है चिट्ठी लिखकर ऑफिशियल कि अब बिहार में ये टीईटी नहीं होगा, जिसको भी शिक्षक बनना होगा अब वो सीबीएसई यानी केंद्र के द्वारा जो CTET होता है उसमें वो बैठेगा और बनेगा। बता दें, केंद्र में दो बार CTET का आयोजन होता है जो सीबीएसई लेती है दो बार। ऐसे में बिहार के जो भी अभ्यर्थी हैं जो शिक्षक बनने की योग्यता रखते हैं, शिक्षक बनने का ख्वाब देखते हैं, उन्हें केंद्र सरकार द्वारा आयोजित केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा पास करना होगा, क्योंकि ये अनिवार्य है कंडीशन कि या तो आप बिहार द्वारा टीईटी पास करें या फिर केंद्र द्वारा जो CTET होता है उसमें पास करें। तो बिहार अब अब नहीं लेगा तो हर विद्यार्थी को CTET पास करना पड़ेगा। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए है कि अब रोक लग गई है। अब यहां पर जितने भी, अब देखिए इस फैसले का असर क्या होगा, क्योंकि अधिकांश शिक्षक जो हैं वो टीईटी बिहार बोर्ड के सिलेबस के आधार पर यहाँ सब कुछ होता था। अब उनको केंद्र द्वारा आयोजित जो राष्ट्रीय स्तर पर होता है, 28 राज्य सभी केंद्र शासित प्रदेश के विद्यार्थी उसमें भाग लेते हैं, तो एक नेशनल स्टैंडर्ड डेवलप होगा, एक राष्ट्रीय स्तर का आएगा और इसे डेफिनेटली ये पॉजिटिव लेना चाहिए इस फैसले को, क्योंकि इससे शिक्षकों में गुणात्मक आएगा। ये नहीं कि कोई भी अब टीईटी पास कर जाएगा, टीईटी वही पास कर पाएगा जो सीबीएसई लेता है, CTET वही पास कर पाएगा जिसमें क्वालिटी होगा, जिसको अच्छा एजुकेशन होगा और जो एक स्टैंडर्ड रखता हो। इसके पहले जो यहाँ पर राज्य सरकार का होता था, जिसमें मेनली यहाँ के बिहार बोर्ड के सिलेबस के आधार पर टीईटी होता था, उसमें वो नेशनल फ्लेवर नहीं हो पाता था, स्टेट का ही फ्लेवर रह जाता था और और सी प्रशासनिक बातें आती आती थी उसमें जो राज्य स्तर पर लिया जाता था। उन संपूर्ण संभावनाओं को ध्यान में रखते हुए सरकार ने एक महत्वपूर्ण फैसला किया है कि बिहार में अब टीईटी बीएसईबी द्वारा नहीं होगा, जिनको भी टीचर बनना है वो अब CTET पास करें। तो ऐसे सभी विद्यार्थियों को कमर कस लेना चाहिए, चाहे बिहार के विद्यार्थी बिहार बोर्ड से पास किए हों या फिर वो सीबीएसई के हों, आईसीएसई के हों, क्योंकि अब किसी तरह से वो टीईटी पास नहीं कर पाएंगे। अगर अच्छा तैयारी नहीं होगा, क्वालिटी नहीं होगा, स्टैंडर्ड नहीं होगा, तो सीबीएसई के द्वारा साल में दो दो बार होता है CTET, वो क्लियर नहीं कर पाएंगे। और CTET 100 परसेंट अनिवार्य शर्त है बिहार में शिक्षक बनने के लिए या कहीं पर भी शिक्षक बनने के लिए। अतः इसका पॉजिटिव असर होना चाहिए, बिहार में शिक्षा का गुणवत्ता अच्छा होगा और अच्छे लोग टीचर क्वालिटी में, शिक्षक में अच्छा क्वालिटी आ पाएगा। और एक जो क्रिटिकल बात चलती थी कि मुखिया पंचायत जिला परिषद के टीचर हैं, अब बेस्ट ब्रेन एक क्वालिटी मैन पावर आएगा टीचिंग लाइन में, क्योंकि अब CTET सभी को क्लियर करना अनिवार्य होगा। आपका क्या व्यू है इस पर, आप कैसे सोचते हैं इस फैसले पर? कमेंट बॉक्स में आपके कमेंट का इंतजार होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.